परिचय। क्या कोई मुझे बता सकता है कि बहुपद क्या होते हैं? कोई बहुपद ऐसे पदों से मिलकर बना होता है जिन्हें केवल जोड़ा, घटाया या गुणा किया जा सकता है। बहुत अच्छे। और एक कोटि वाले बहुपदों को हम क्या कहते हैं? रैखिक बहुपद। और दूसरी कोटि वाले बहुपद को क्या कहते हैं? द्विघातीय बहुपद। बिल्कुल ठीक। क्या आप जानते हैं कि x में कोई दूसरी कोटि का बहुपद x में एक द्विघातीय समीकरण भी कहलाता है? चलिए आज हम द्विघातीय समीकरणों के बारे में सीखेंगे। आइए शुरू करें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। द्विघातीय समीकरण का विश्लेषण करना, द्विघातीय समीकरण को हल करना, द्विघातीय समीकरणों के अनुप्रयोगों और इसकी पद्धति को समझना। द्विघात समीकरण। द्विघातीय समीकरण क्या हैं? एक द्विघातीय समीकरण का मानक रूप कुछ इस प्रकार का दिखता है। Ax वर्ग प्लस बी एक्स प्लस सी बराबर शून्य। अक्षर a, b और c गुणांक है। उनके कोई भी मान हो सकते हैं, केवल a का मान शून्य नहीं हो सकता। अक्षर x चर या अज्ञात है। आइए एक उदाहरण लें। दो एक्स वर्ग प्लस पांच एक्स प्लस तीन बराबर शून्य। उपरोक्त समीकरण में a बराबर दो, b बराबर पांच और c बराबर तीन है। बीजगणित की आधारभूत प्रमेय से हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि द्विघातीय समीकरण में दो मूल होते हैं। द्विघात समीकरण। द्विघातीय समीकरणों को किस प्रकार हल करते हैं? द्विघातीय समीकरण के लिए मूल ax वर्ग प्लस बी एक्स प्लस सी बराबर शून्य है। B वर्ग माइनस चार ए सी के मान को शब्द विविक्तिकर यानी d से निरूपित करते हैं। इसका अर्थ है d बराबर b वर्ग माइनस चार ए सी। एक, यदि d बराबर शून्य तो द्विघातीय समीकरण का केवल एक वास्तविक मूल होता है, x बराबर माइनस बी बटे दो ए।
दो, यदि d शून्य से अधिक है तो द्विघातीय समीकरण के दो वास्तविक और भिन्न मूल होते हैं। X बराबर माइनस बी प्लस माइनस वर्गमूल d बटे दो ए। तीन, यदि d छोटा है शून्य से तो द्विघातीय समीकरण के दो अवास्तविक और सम्मिश्र मूल होते हैं। X बराबर माइनस बी प्लस माइनस आयोटा वर्गमूल माइनस डी बटे दो ए, जहाँ आयोटा काल्पनिक संख्या है। उदाहरण, x के लिए समीकरण को हल करें। X वर्ग प्लस बारह एक्स प्लस छत्तीस बराबर शून्य। हल, गुणांक है a बराबर एक, b बराबर बारह, c बराबर छत्तीस, d बराबर b वर्ग माइनस चार ए सी, d बराबर बारह वर्ग माइनस चार गुणा एक गुणा छत्तीस बराबर शून्य, क्योंकि d बराबर है शून्य के, इसलिए मूल है बराबर माइनस बारह बटे दो गुणा एक। इसे हल करने पर हमें प्राप्त होता है बराबर माइनस छह। X के लिए समीकरण को हल करें। पांच एक्स वर्ग प्लस छह एक्स प्लस एक बराबर शून्य। हल, गुणांक हैं a बराबर पांच, b बराबर छह, c बराबर एक, d बराबर b वर्ग माइनस चार ए सी, d बराबर छह वर्ग माइनस चार गुणा पांच गुणा एक बराबर सोलह, क्योंकि d अधिक है शून्य से, इसलिए मूल है बराबर माइनस छह प्लस माइनस वर्गमूल सोलह बटे दो गुणा पांच बराबर माइनस छह प्लस माइनस चार बटे दस। हल करने पर हमें प्राप्त होता है बराबर माइनस एक माइनस शून्य दशमलव दो। X के लिए समीकरण को हल करें। पांच एक्स वर्ग प्लस दो एक्स प्लस एक बराबर शून्य। हल, गुणांक हैं a बराबर पांच, b बराबर दो, c बराबर एक, d बराबर b वर्ग माइनस चार ए सी, D बराबर दो वर्ग माइनस चार गुणा पाँच गुणा एक बराबर माइनस सोलह, क्योंकि d कम है शून्य से, इसलिए मूल हैं बराबर माइनस दो प्लस माइनस आयोटा वर्गमूल सोलह बटे दो गुणा पाँच बराबर माइनस दो प्लस माइनस चार आयोटा बटे दस। हल करने पर हम प्राप्त करते हैं बराबर माइनस शून्य दशमलव दो प्लस माइनस शून्य दशमलव चार आयोटा। क्या आप जानते हैं? भारतीय गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त को प्रथम व्यक्ति माना जाता है जिन्होंने द्विघातीय सूत्र का आविष्कार किया। ये वही सूत्र हैं जिसका प्रयोग हम आज करते हैं। द्विघातीय समीकरणों ने न केवल उन कक्षाओं की व्याख्या की जिनमें ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, बल्कि निकटता से उनका अवलोकन करने का एक तरीका भी विकसित किया। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक द्विघातीय समीकरण का मानक रूप इस तरह दिखता है। Ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य। अक्षर a, b और c गुणांक है। उनके कोई भी मान हो सकते हैं, केवल a का मान शून्य नहीं हो सकता। अक्षर x चर या अज्ञात है। द्विघातीय समीकरण के दो मूल होते हैं। B वर्ग माइनस चार ए सी के मान को शब्द विभक्तिकर यानी d से निरूपित करते हैं। एक, यदि d बराबर शून्य, x बराबर माइनस बी बटे दो ए। दो, यदि d शून्य से अधिक है तो x बराबर माइनस बी प्लस माइनस वर्गमूल d बटे दो ए। तीन, यदि d छोटा है शून्य से तो x बराबर minus b plus minus iota वर्गमूल माइनस डी बटे दो ए।